शुबास जीन ने जो कहा रावी पार कहानी उन्गी पता नहीं धर्शन सिंग्ग क्यों पागल नहीं हो गया बाप घर पे मर गया और माँ उस बचे खुचे गुर्दवारे में खो गई और शाहनी ने एक साथ दो बच्चे जन दिये दो बेटे जुडवा उसे समझ नहीं आता था कि वह हसे यह रोए इस हाथ ले इस हाथ दे का सौदा किया था खिसमत में सुनते थे आजादी आ चुकी है या आ रही है तोडर मलपुर कब पहुचेगी पता नहीं हिंदू सिक सब चुकते चुकते गुर्दवारे में जमा हो रहे थे शाहनी दिन रात दर्द से कराती रहती थी आखरी दिन थे जचगी के और पहली पहली आउलाद दर्शन सिंग रोज नई नई खबरें लाता था फसादाब की बाप धाडस देता कुछ नहीं होगा बेटा कुछ नहीं होगा अभी तक किसी हिंदू सिक के मकान पर हमला हुआ है क्या गुर्दवारे पर तो हुआ है न पापाजी दो भार आग लग चुकी है और तुम लोग वहीं जाकर जमा होना चाहती हो इस बात पर दर्शन सिंग चुप हो जाता पर जिसे देखो वही घर छोड़कर गुर्दवारे में जमा हो रहा था एक जगा एकठा होने से बड़ा होसला होता है पापाजी अपनी गली में तो अब कोई हिंदू सिक बचा नहीं है बस हमी हैं अकेले दस पंद्रा दिन पहले की बात है रात के वक्त पापाजी के गिरने के आवाज हुई आंगन में पर सब उठ गए दूर गुर्दवारे की तरफ से बोले सो नहाल के नारे सुनाई दे रहे थे पापाजी के उसी में आंक खुल गई थी और वा छट पर देखने चले गए थे सीड़ियां उतरते पाउं फिसला और बस आंगन में खड़ी कुदाल सिर में खुस गई किसी तरह पापाजी के संसकार पूरे किये और कुछ मालियत थी एक तकिये में भरी और बाकी तीनों ने गुरदवारे में जाकर पना ली गुरदवारे में खौफ ज़दा लोगों की कमी नहीं थी इसलिए होसला रहता था अब उसे डर नहीं लगता था दर्शन सिंग कहता हम अकेले थोड़ी हैं और कोई नहीं तो वाइगरू के पास तो है नौजवान सेवादारों का जथा दिन पर काम में जुटा रहता लोगों ने अपने अपने घरों से जितना भी आटा दाल घी था उठवा लिया था लंगर दिन रात चलता था मगर कब तक यह सवाल सबके दिल में था लोग उमीद करते थे कि सरदार कोई कुमक भेजेगी सरकार कोई कुमक भेजेगी कौन सी सरकार एक पूछता अंग्रेज तो चले गए और यहाँ पाकिस्तान तो बन गया है लेकिन पाकिस्तान के सरकार नहीं बनी अभी और सुना है मिल्टरी और अपनी हिपाजत में शरनार्थियों के काफले बोर्डर पार करा देती है शरनार्थी ये क्या होता है और रिफ्योजी यार ये लफ्ज पहले तो कभी नहीं सुने थे दो तीन परिवारों के एक जथा जिन से दबाव बरदाश्ट नहीं हुआ निकल पड़ा हम तो चलत पानी का हवाला दिया नानक नाम जहाज है चड़े जोतरे पार कुछ लोग निकल जाते तो खला का एक बुलबुला सा बन जाता माहौल में और फिर कोई और आ जाता तो बाहर के खबरों से बुलबुला फूट जाता है इस्टेक्शन पर तो बहुत बड़ा कैम्प लगा ह हुए थे सुबह सक्रांत की थी गुरुदवारे में दिन रात पाठ चलता रहता था बड़ी शुब घड़ी में शानी ने अपने जुड़मा बेटों को जन्म दिया एक तो बहुती कमजोर पैदा हुआ बचने की उमीद भी नहीं थी लेकिन शानी ने नाभी के जोर से बा बेटों के सारे चलने को तयार हो गई मा ने हिलने से इंकार कर दिया मैं आ जाओंगी बेटा अगले किसे काफले के साथ आ जाओंगी तो बहु और मेरे पोतों को सभाल के निकल जा दर्शन सिंग ने बहुत जिद की तो गरंथी ने समझाया सेवादारों ने हिम्मत दी नि बेटों को यूं सर पर उठा लिया जैसे परिवार का खौंचा लेकर निकला हो इस्टेशन पर गाड़ी थी लेकिन गाड़ी में जगह नहीं थी च्छत पर लोग घास की तरह उगे हुए थी बेचारी नई नई नहीफो नजार मा और नोजाइदा बच्चों को देखकर ल ही चुड़के छिलका हो गई एक बच्चे को रखती तो दूसरा उठा लेती मेले को चैले कपड़ों में लिप्टे दो बच्चों की पोटलियां लगता था किसी कूड़े के धेर से उठा कर लाई गई हैं कुछ घंटों बाद जब गाड़ी रात में दाखिल हुई तो दर हो चुका था दर्शन सिंग जो फूट फूट के रोया तो आसपास के लोगों को भी मालूम हो गया सब ने चाहा कि शानी से उस बच्चे को ले लें लेकिन वो तो पहले ही पथरा चुकी थी तोकरी को चपा मार के बैठ गई नहीं भाई के बगार दूसरा दूद नहीं पी बस जी खेराबाद निकल गया ये तो गुजरावाला है जी बस एक घंटा और लाहूर आया किसम जो पहुंच गए हिंदुस्तान जोश में लोग नारे भी लगाने लगे थे हर हर महादेव जो बोले सोने हाल सत्सरिया काल गाड़ी एक पुल पर चड़ी तो लहर सी जो रावी में उसका कल्यान हो जाएगा उस पार ले जाके क्या करोगे दर्शन सिंग ने धीरे से टोकरी दूर खिसका ली और फिर यकलक थी पोटली उठाई और वाई गुरू कहकर रावी में फेंक दी अंधेरे में हलकी सी एक आवाज सुनाई दी किसी बच्चे की बच्चा शाहने की छाते से लिपता हुआ था फिर से एक शोर का वगूला उठा वागा वागा हिंदुस्तान जिन्दाबाद